अगर आपने भी अपने प्लांट्स को ज़मीन के अंदर लगाया हुआ है या फिर गमलों के अंदर लगाया हुआ है और उन प्लांट्स के अंदर क्या हो रहा है, पत्तियाँ सूखने लगी हैं और हमारा plant मुरझा रहा है और पत्तियाँ सूख के गिरने लगी हैं, तो इस केस में आपको क्या करना है इसके बारे में मैं आपको इस video में जानकारी देने वाला हूँ।
तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। video अच्छी लगे तो video को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना एक नींबू का plant लगाया है जो कि आपको video में दिखाई दे रहा होगा। इस नींबू के plant को मैंने दो महीने पहले लगाया था और इसको मैंने देखिए ज़मीन के अंदर लगाया था। तो इसकी पत्तियाँ क्या हैं, सूख कर गिरने लगी हैं और ये plant देख के मेरा मुरझाने लगा है। अब इसकी ग्रोथ भी है यहाँ पे इंक्रीज नहीं हो रही है। इसका रीज़न क्या है मैं आपको बता देता हूँ। एक तो देखो मौसम क्या है, अभी गर्मी बहुत ज़्यादा है। अभी देखिए अप्रैल का महीना चल रहा है और मई स्टार्ट होने वाला है। तो इस समय क्या होता है, टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता है और ज़्यादा गर्मी होने की वजह से पत्तियां सूखने लगती हैं, पत्तियां सूख के नीचे गिरने लगती हैं और plant हमारा मुरझा जाता है। या फिर हमारा दूसरा जो मेन रीज़न होता है इसके अंदर जाता है मिट्टी के अंदर दीमक की प्रॉब्लम हमारे को देखने को मिलती है। तो देखिए या लास्ट video मैंने आपको बताया था, एक साल पहले मैंने एक video बनाई थी अमरूद के plant की। उसमें क्या था, मेरा plant जो अमरूद का था वो सूखने लगा था, उसकी पत्तियां क्या है मुरझाने लगी थी और मुरझाने के बाद देखिए साइड में से सूखने के वो पौधा हमारा बिल्कुल ख़त्म होने के कगार पे आ गया था। यानी उसमें क्या है दीमक की कमी हमें देखने को मिली थी। ये मैंने दो चार बार इसका ट्राई किया था और इसमें फिर मैंने क्या किया, मैंने देखा पूछा किसी से कि इसमें इशू क्या है। तो यहाँ पे देखिए जो प्रॉब्लम क्या आती है, जिसमें पत्तियाँ क्या है अपने आप ही हमारी मुड़ जाती है और सूखने लगती है, यानी plant की ग्रोथ भी रुक जाती है इस चीज़ में। इसमें क्या होता है, हमारी मिट्टी के अंदर गर्मी के समय में क्या हो जाता है, दीमक आ जाती है मिट्टी के अंदर। दीमक की प्रॉब्लम हमें देखने को मिलेगी। इससे क्या होगा, पत्ता हमारा सूखने लगेगा, पत्ता सूख के पौधा बिल्कुल मुरझा जाएगा और plant बिल्कुल ख़त्म होने के कगार पे आ जाएगा। तो यहाँ पर दीमक से बचाव के लिए आप क्या काम कर सकते हैं, आप चाहे ऑर्गेनिक इंसेक्टिसाइड आप यूज कर सकते हैं या फिर केमिकल इंसेक्टिसाइड आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले जो आपका पौधा है, plant है, उसे चारों ओर जो मिट्टी है उसकी अच्छे से खुदाई कर देनी है, यानी उसकी गुड़ाई कर देनी है अच्छे से, ताकि उसमें जो प्रॉपर जो उसको हवा लगे plant को। तो यहाँ पे मैं अच्छे से गुड़ाई कर देता हूँ अपने plant की। गुड़ाई करने के बाद देखिए आपको करना क्या है, आप चाहें ऑर्गेनिक इंसेक्टिसाइड यूज कर सकते हैं या फिर केमिकल इंसेक्टिसाइड यूज कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं अपने प्लांट्स को दीमक से बचाने के लिए यूज कर रहा हूँ बिल्बो बी पाँच सौ पाँच। इसमें क्या होता है, हमारा क्लोरोफाइरीफास होता है फिफ्टी परसेंट और साइपरमेथ्रिन होता है हमारा पाँच परसेंट टी सी। तो मैंने इस बॉक्स को परचेज किया है स्टोर से, ये हंड्रेड एम एल में मुझे मिला है और इसका प्राइस है हंड्रेड रुपीज़। इसको मैं यूज करने वाला हूँ दीमक की समस्या से छुटकारा पाने के लिए। तो इसका यूज कैसे करना है, देखिए इसका यूज करने के लिए हमें क्या लेना है, पाँच से छः लीटर पानी लेना है और उसमें मात्रा मिलानी है कम से कम दस एम एल हमें इसमें मात्रा मिला देनी है इसकी। इसकी दस एम एल मात्रा मिलाने के बाद इसको अच्छे से चला लेना है ताकि पानी में अच्छे से ये मिल जाए। तो दस एम एल मात्रा मिलाने के बाद मैं इसको अच्छे से मिला लेता हूँ और मिलाने के बाद इसका यूज कैसे करना है, सिंपल इसको आपको यूज़ करना है। जो भी आपका plant है जिसमें दीमक की समस्या आपको दिखाई दे रही है उसमें आपको इसका यूज कर देना है। इसमें आपको इसे चारों तरफ डाल देना है, यानी जो plant है उसे चारों तरफ इसको डाल देना है और डालने के बाद इसमें कुछ एक्स्ट्रा वाटर ऊपर से आपको डाल देना है, ताकि जो हमारा जो मिट्टी है उसके अंदर हमारा क्या चला जाए, ये जो दवाई हमने मिक्सर बनाया है ये उसके अंदर चला जाए और दीमक की समस्या से हमें छुटकारा मिले। ध्यान रहे जो आपकी मिट्टी हो जिसमें आप इसका यूज करें उस टाइम पे आपकी मिट्टी आपकी गीली नहीं होनी चाहिए, आपकी मिट्टी सूखी होनी चाहिए, ताकि जो मिट्टी में पानी है वो नीचे तक चले जाए, जड़ों तक, हमारे पौधे की plant की जड़ों तक ये जो दवाई हमने बनाई है इसका यूज हमें कर सकें और जो दीमक की समस्या है उसके हमें छुटकारा पा सकें। अब इसमें आपको करना क्या है, ये दवाई कब यूज करनी है आपको। ये दवाई अगर ज़्यादा ही आपका इफेक्ट हो रहा है आपके plant पर दीमक का, तो इसका यूज आप दस दिन में एक बार कीजिए, यानी दो बार आपका यूज कीजिएगा। अगर दो बार आप यूज कर लेंगे तो आपके जो plant में दीमक की समस्या है वो आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो मेरा नींबू के plant में भी ज़्यादा यहाँ पे वो प्रॉब्लम नहीं है दीमक की, तो सिर्फ मैं एक बार यूज करूँगा plant में। और जो अमरूद में मैंने इसका यूज किया था अपना दो बार यूज किया था, क्योंकि उस अमरूद के plant में क्या होता दीमक की समस्या ज़्यादा देखने को मिली थी, मेरा plant पूरा सूखने लगा था। तो वहाँ पर मैंने दस दिन में एक बार यूज किया और दस दिन में दूसरी बार मैंने इसका यूज किया। और उसके बाद मैं आपको देखिए यहाँ पे रिजल्ट भी दिखा देता हूँ। जो मैंने एक साल बाद जो मैंने अपना plant जो इसमें दीमक का ये plant में इस दवाई का यूज किया था, उसमें देखिए इसकी ग्रोथ आप देख सकते हैं आज की डेट में ये plant देखिए कितना अच्छा हो चुका है। इसकी मैंने कटिंग भी की थी, कटिंग से मैंने इसको ग्रो किया है, इसकी कटिंग प्रूनिंग करके ये plant देखिए आज इसमें क्या है, मेरा फल फूल आना स्टार्ट हो चुका है। लेकिन देखिए अभी भी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, तो ये ऐसा तो नहीं है कि दीमक की समस्या ख़त्म हो जाती है मिट्टी के अंदर से, वो एवरी ईयर आपको देखने को मिलेगी। तो इस केस में आपको करना क्या है, जब भी आपको गर्मी ज़्यादा दिखाई दे तो एक बार ज़रूर आप इस दवाई का यूज़ अपने plant में कर दीजिए, ताकि आपके plant में छोटा हो या बड़ा हो उसमें दीमक की समस्या आपको देखने को न मिले और जो plant की ग्रोथ तो काफ़ी अच्छी रहे और plant हमारा हरा भरा रहे। तो इस दवाई का यूज़ आप कीजिएगा, इसका रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। तो दोस्तों आपको आज को मैंने बताया कि कैसे आप अपने plant के जो plant आपका सूख रहा है उसमें दीमक की समस्या अगर आ रही है तो उसका छुटकारा कैसे पाना है, कौन सी दवाई का यूज आपको करना है, सब कुछ जानकारी मैंने आपको इस video में दे दी है। तो दोस्तों आपको आज की video कैसी लगी, video अच्छी लगी तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, इस समस्या है कुछ आपको plant के अंदर, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, वहाँ पे मैं आपको इसका आंसर ज़रूर दूंगा। धन्यवाद।